हेलो नमस्कार प्यारे बच्चों, अभी इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप divide करना सीखेंगे। तो अट्ठावन में छः का divide kaise करें यह सीख रहे हैं। किसका divide करें? छः का। किस में करें? देखिए बच्चों बिल्कुल सिंपल है। छः का हम divide कब कर पाएंगे? जब दी गई संख्या क्या हो, छः से बड़ी हो। तो यहाँ पर एक अंक है तो पहले एक अंक के साथ तुलना करके देख लो, क्या यह छः से बड़ी है? नहीं है, तो फिर हम अगला अंक शामिल करेंगे। यदि छः से बड़ी है तो डायरेक्ट हमारा भाग यहीं से चला जाता है। छः से बड़ी संख्या कौन सी है? एक अंक की है, सात आठ नौ। छोटी कौन सी है? पाँच चार तीन दो एक। अगला अंक शामिल कर लिया, कितना बन गया? अट्ठावन। यानी अब हम छः का भाग देना शुरू कर देंगे। कैसे? छः का पहाड़ा हम कितनी बार लें कि आपका अट्ठावन से बढ़ाना है। देखिए छः का पहाड़ा लिखते हैं, एक संग संग दो संग बारह, तीन संग अट्ठारह, चार संग चौबीस, ऐसे करके हम नौ बार लेते हैं, कितना आता है? नौ संग चौपन। ये आपका इससे बड़ा नहीं। हाईएस्ट कहाँ तक होता है आपका पहाड़ा? देखिए कहाँ तक लेना होता है, एक से लेकर नौ तक लेना होता है। उसके बाद हम इसको घटाते हैं, कितना आ गया? चार। उसके बाद आगे divide करने के लिए यहाँ पॉइंट लेंगे, इसके साथ जीरो आ जाएगा। पाँच संग तीस, छः संग छत्तीस, सात संग बयालीस। सात बार लेते हैं, चालीस से बड़ा आ गया। छः बार कितना आ रहा है? छत्तीस। उसके बाद इसको घटाना है, कितना आ गया? चार। पॉइंट लगा रखा तो इसके साथ जीरो आ गया। फिर गया छः बार, फिर कितना आ गया? छत्तीस। फिर घटाया चार आ गया, पॉइंट है तो इसके साथ जीरो। फिर गया छः बार, फिर कितना आ गया? छत्तीस। घटाया तो फिर चार आ गया, पॉइंट है तो जीरो आ गया। ये सिलसिला आपका आगे चलता रहेगा। ये जो वैल्यू बना है nine point six six six, और ये आपका ऐसे लिखा हुआ भी बन सकता है नाइन पॉइंट सिक्स सेवन। कैसे? हम इसको हटाएंगे और ये यदि आपका पाँच या पाँच से बड़ा है तो आगे में एक जुड़ जाता है। ये गणित का नियम है, जैसे आप कैलकुलेट से करेंगे तो जैसे मैं आपको करके दिखाऊं, ठीक है, अट्ठावन भाग छः, तो लास्ट में कितना आ रहा है? देखिए सात आ रहा है। सात कैसे आया? यानी यहाँ से हमने आगे के अंक को नहीं लिया है, आगे के अंकों को हटा दिया, क्योंकि अच्छा अच्छा ऐसे चलता रहेगा, इनफाइनाइट तक चलता रहेगा। तो जैसे हम स्टॉप करते हैं जहाँ पर, तो आगे का यदि अंक छः पाँच से बड़ा है तो यहाँ पर आपका एक जुड़ के आ गया, यानी सात इसीलिए है। तो बहुत सारे बच्चों के मन में क्वेश्चन आता है कि सर यहाँ पीछे सात क्यों आ रहे हैं, तो ये ऐसे आता है, ठीक है। धन्यवाद।